सभी पशुपालक भाइयों को नमस्कार। मैं dev shekhawat आपका स्वागत करता हूं आप ही के अपने YouTube channel dairy farming में। उम्मीद है आप सभी स्वस्थ होंगे और प्रसन्न होंगे। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वह हमने एक हमारे सब्सक्राइबर भाई हैं, पशुपालक भाई हैं, उन्होंने हमसे एक सवाल किया है, उसी के ऊपर आज हम चर्चाएं करेंगे। तो आज जो आज का मैं सवाल आपको बता रहा हूँ, इसमें जो सवाल किया गया है ये है रवि राज लांबा जी। इन्होंने कहा है, नमस्कार सर, सर जी इमरजेंसी में क्या इलाज करें? कई बार अफारा इतना बढ़ जाता है कि 15 मिनट में ही भेड़ या बकरी मर जाती है। कल ही हमारे एक भेड़ मर गई जो हरा चारा ज़्यादा खा गई और फिर जल के सूखे जाल के सूखे पत्ते खा लिए, जिससे गैस बहुत ज़्यादा हो गई और 10 मिनट बाद तो उसका सांस लेना मुश्किल हो गया। हमारे बरसात हुई है और खेतों में घास हो रहा है। इस एक जानकारी मुझे ये भी देना कि जाल के सूखे पत्ते भी नुकसानदायक हैं क्या? तो ये रवि लांबा जी हैं, रवि राज लांबा जी। अगर रवि राज लांबा जी आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को पूरा देखें। आज आपका जो आ, सवाल है वो हमने लिया है और इसमें हम इससे संबंधित, अफारे से संबंधित हम पूरी जानकारी देंगे, जिसको हर जगह के हिसाब से कहीं अफारा बोला जाता है, कहीं आफरा, कहीं गैस या ब्लॉट समस्या, यानी कि Bloat in cattle. तो हम आज इसी के ऊपर चर्चा करेंगे। और आज की जो वीडियो है ना, इसमें जो मुख्य मुख्य टॉपिक होंगे वो होंगे अफारा रोग के कारण, अफारा रोग के लक्षण, अफारा रोग की रोकथाम एवं बचाव, अफारा या आफरा या गैस या ब्लॉट, आप उसको किसी भी नाम से जान सकते हैं। इस रोग के देसी उपचार के बारे में भी मैं आपको इसमें बताऊंगा। तो आज हम ये चार टॉपिक इसके ऊपर लेंगे, आप बने रहिए इस वीडियो में। और जो नए जो हमारे जो व्यूअर्स भाई हैं, जो हमें पहली बार यहाँ देख रहे हैं और अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो मित्रों जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और इस dairy farming परिवार का आप भी हिस्सा बन जाइए। यहाँ पे हम आपको अच्छी अच्छी बातें, अच्छी अच्छी जानकारियाँ आपको देते रहेंगे। तो आइए चलते हैं इसके पहले टॉपिक के ऊपर। तो हमारा जो पहला जो टॉपिक था आज की वीडियो का, वह था अफारा रोग के कारण। हरी घास होती है, वह भी कैसी घास जिसमें बारिश का पानी भर जाए, जहां बारिश का भराव होता है उन क्षेत्रों में जो घास होती है उस घास को खाने के बाद में आपके जब पशु हैं वो उसको खाएंगे तो यह अफारा का कारण बनता है। आप ये चीज बात ध्यान में रखिए। यदि भीगी और हरी घास अपने पशुओं को खिला रहे हैं तो ये अफारे का कारण बनेगी। कोई भी जो चारा, रोटी या कोई भी खाना आप उसको फफूंदी युक्त फंगस वाला खाना ना दें, यह भी एक मुख्य कारण होता है। या अत्यधिक मात्रा में खाना खा जाना, या कच्चा एवं पक्का चावल खा जाना। तो दोस्तों ये चार कारण जो हैं वो अफारा के मुख्य कारण हैं। अंदर आगे बढ़ते हुए जैसे हम इस अफारा रोग के लक्षणों के बारे में भी जान लेते हैं कि अफारा रोग यदि हमारे पशु में आ गया है तो इसके क्या-क्या लक्षण होते हैं। वैसे तो आप सभी पशुपालक भाई जानते हैं कि इस रोग के लक्षण क्या होते हैं। लक्षण अगर आपको देखना है तो ये देखिए, मैं आपको एक इमेज दिखा रहा हूँ। इस इमेज में आपको तीन स्थितियां दिखाई दे रही हैं पशु की। इसमें आप अपने पशु के पीछे की साइड में खड़े होकर के देख सकते हैं। पहला जो स्थिति है, पहली जो कंडीशन है वह बिल्कुल नॉर्मल पशु की है और दूसरी कंडीशन में हल्का हल्का उसको अफारा दिखाई दे रहा है एक साइड में। और जो तीसरी जो इमेज, तीसरी जो फोटो आपको दिखाई दे रही है, इसमें यह जो छवि दिखाई दे रही है, इसके अंदर अफारा अपने पूरे पीक के ऊपर है। तो जब अफारा इस स्थिति में होता है तो आप ये समझ लीजिए कि ये गैस या Bloat या अफारे का कारण है। दूसरा, आपके पशु को श्वास लेने में अगर परेशानी हो रही है, उसको तकलीफ हो रही है, या आप पशु का पेट फूल गया हो, या पशु बार-बार पेट की तरफ देखता है, या बार-बार अपने पेट की तरफ लात मार रहा है, या पशु बाईं तरफ यानी कि बाएं हिस्से की तरफ होकर के और जमीन के ऊपर लेट जाता है और अपने पैरों को जमीन पे पटकता है, या उसकी पाचन क्रिया सही से नहीं हो रही है, पेट में गैस की आवाज आ रही है। आप जब उसको जैसे हाथ से, अगर बकरी है आप उसको हाथ से हिला के देखते हैं उसमें ढप ढप की आवाज आती है तो ये अफारे का कारण है। और उसके अंदर अगर कोई फ्लूइड की सी आवाज आती है तो इसका मतलब वो एसिडोसिस के कारण हुआ है। तो ये मुख्य लक्षण होते हैं अफारा रोग के, यानी कि Bloat के। मैंने आफरा रोग के कारण और लक्षण आपको बताए हैं। यदि आप आफरा रोग से जुड़े हुए उसके रोकथाम और उसके उपचार के बारे में जानना चाहते हैं तो आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से, क्योंकि इसका जो अगला भाग है वह कल आने वाला है। कल के भाग में आपको हम बताएंगे कि आप अपने पशुओं की रोकथाम, इलाज एवं उपचार अपने घर से ही कैसे कर सकते हैं। तो कल का पार्ट आप बिल्कुल मिस ना करें, देखते रहें। यदि अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको सब्सक्राइब कर दें। और अफारे से जुड़ी हुई हमारी अन्य वीडियो भी आप देखना चाहते हैं ना, तो आप हमारी ये वीडियो अफारे से संबंधित ये प्लेलिस्ट देख सकते हैं। और नीचे ही हमने देखिए ये दूसरी जो वीडियो है ये आपके बहुत ही काम आने वाली है, इस वीडियो को भी आप देखें। सब्सक्राइब करने के लिए हमारे इस आइकन यानी कि dairy farming के आइकन के ऊपर प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।